चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if six x minus का five y equal to thirteen, seven x plus का two y equal to twenty three, then the value of eleven x plus का एटीन वाई इक्वल टू, यानी एग्जामिनर ने कहा इसको सॉल्व कीजिए इन दोनों क्वेश्चन को, यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू मिलेगी और एक्स और वाई की वैल्यू आप यहाँ रखेंगे तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो दो तरीके हैं, एक तो हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में पढ़ा होगा छोटी क्लास में नाइन टेंथ में कि इनकी किसी एक एक्स या वाई वाली वैल्यू को इक्वल करके काट दीजिए और उसे सोल्व कीजिए। या फिर आप जो एक तरीका है वो तरीका क्या कहता है, हिट एंड ट्रायल मेथड। आप इसमें एक्स और वाई की कोई वैल्यू रखिए जो कि थर्टीन के बराबर है और उसी वैल्यू को रखने पे ये ट्वेंटी थ्री आ जाए, तो वही वैल्यू रखे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए मुझे पता है कि अगर इस फाइव को मैं इधर ले जाऊं तो ये एटीन हो जाएगा, यानी कि अट्ठारह में से पाँच जाएंगे तो तेरह बचेगा। तो अगर x की वैल्यू मैं थ्री रखूं तो तो सिक्स इंटू में थ्री ये मेरे पास में एटीन हो जाएगा, फाइव इंटू में वन तो ये फाइव हो जाएगा, इसका मतलब ये थर्टीन आ रहा है, यानी कि यहाँ पर x की वैल्यू मुझे मिल गई थ्री, y की वैल्यू मुझे मिल गई वन। अब ये तो मेरी एज्यूमिंग वैल्यू, अब इसको वेरीफाई करना है। वेरीफाई कहाँ से करेंगे, यहाँ से। तो यहाँ पे तीन रखेंगे तो सात के इक्कीस हो जाएगा प्लस का दो, तो ये ट्वेंटी थ्री आ रहा है, यानी कि x और y की वैल्यू मुझे मिल गई। तो यहाँ पे रखिए इलेवन इंटू में तीन प्लस का अट्ठारह इंटू में वन, तो ये थर्टी थ्री प्लस का एटीन यानी कि फिफ्टी वन, फिफ्टी वन यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार आप इसको डिटेल से सॉल्व करके भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एग्जामिनर ने क्या दिया, यहाँ पर ये आपको दे रखा था टू वाई और यहाँ फाइव वाई, तो इस पूरे को मैं टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो छः दूनी बारह एक्स, जब इसको टू से मल्टीप्लाई करूँगा माइनस का ten y equal to कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा पूरे। इसको मैंने पूरे को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो ये मेरे पास में सात पंजे पैंतीस एक्स प्लस का पाँच दूनी दस वाई बराबर में पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूनी दस और एक ग्यारह एक सौ पंद्रह। इन दोनों को मैंने ऐड किया तो ये कितना हो जाएगा आपका सात और सैंतालीस एक्स बराबर में ये से कट जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे छः पाँच ग्यारह, तीन और एक चार और एक ये हो जाएगा आपका इकतालीस। तो x is equal to क्या होगा आपका वन फोर वन अपॉन में फोर्टी सेवन, ये जाएगा आपका थ्री पर। x की वैल्यू थ्री रखी तो इसमें आप रख दीजिए यहाँ पर इस वाले में सिक्स इंटू में थ्री माइनस का फाइव वाई बराबर में तेरह, तो अट्ठारह माइनस का फाइव वाई बराबर में आपका तेरह, तो ये उधर चल जाएगा तो माइनस का फाइव वाई बराबर में हो जाएगा माइनस का फाइव, इससे कट जाएगा माइनस से कट जाएगा, तो वाई की वैल्यू कितनी मेरे को वन मिल गई। अब यहाँ पर रखेंगे तो ये ग्यारह हो जाएगा, सॉरी ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा आपका थर्टी थ्री और ये अट्ठारह हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आठ और तीन ग्यारह, चार और पाँच यानी फिफ्टी वन, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट है। I hope आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।